जय श्री कृष्णा। प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दर्शकों, आपको लगता होगा कि किसी संत महापुरुष, किसी अवतार के अंदर बहुत दिव्य शक्तियाँ होती होंगी, शायद तभी वो उन दिव्य शक्तियों के द्वारा इस संसार का कल्याण कर पाते होंगे। लेकिन अगर आपका ऐसा मानना है तो आपकी ये जानकारी आधी अधूरी है। आधी अधूरी इसलिए है क्योंकि जो भी इस धरती पर जन्म लेता है उसके साथ वो सारी शक्तियाँ स्वतः ही उसको मिलती हैं जो इस संसार के अंदर आने वाले प्रत्येक जीवात्मा के साथ होती है, चाहे फिर वो अवतार पुरुष ही क्यों ना हो। और इसीलिए कहा गया, इति ब्रह्मंडे सो ही पिंडे, जो ब्रह्मांड में है वही तुम्हारे भीतर भी है। लेकिन बात आती है कि क्या हमें अलौकिक शक्तियों का एहसास होता है? क्या वो दिव्य शक्तियाँ हमें प्राप्त हो सकती हैं? वो आखिर मिलती कैसे हैं? वो काम कैसे करती हैं? तो इसके लिए आज मैं आपको एक प्रमाणित सूत्र देता हूँ। जितने भी अवतार हुए हैं, महापुरुष हुए हैं, मैं भगवान की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर। भगवान की लीलाएँ तो दिव्य है, वो तो जन्म भी लेते हैं इस संसार में, तो उनके पीछे एक अलौकिक लीला होती है। लेकिन भगवान का अवतार युग के अंत में होता है और अभी हम कलयुग के अंत समय में खड़े हैं, इसलिए भगवान का अवतरण तो अवश्य होगा और हमें उनकी प्रतीक्षा भी करनी है। लेकिन जितने भी संत महापुरुष हुए हैं, चाहे महावीर हो, बौद्ध हो, उन सबने भी अपने जीवन के अंदर, आरंभिक काल के अंदर उन परिस्थितियों को महसूस किया, उन परिस्थितियों को भुगता है जो एक साधारण मनुष्य भुगतता है, उनको फेस करता है, उनका एहसास करता है। लेकिन भीतर एक इच्छा होती है उस परमपिता परमेश्वर को पाने की, और वो एक ऐसे मार्ग का चयन करते हैं जिस मार्ग पर चलते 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 वो अपनी अंदर की भीतर की ऊर्जा के संसार को इतना व्यवस्थित कर लेते हैं कि उन्हें बौद्धत्व की प्राप्ति होती है, ज्ञान की प्राप्ति होती है।
और यहीं से जीवन में फिर चमत्कार आरंभ होते हैं। ये संसार नौ तरह की ऊर्जाओं से बना है। नौ पदार्थ इस संसार में काम करते हैं, नौ आयाम इस संसार में काम करते हैं। हमारे भीतर भी यही नाइन एलिमेंट्स काम करते हैं, लेकिन अव्यवस्थित रूप में काम करते हैं। जब हम इन एलिमेंट्स को व्यवस्थित कर लेते हैं, तब हमारे जीवन में भी वो दिव्यता आती है, वो दिव्य अनुभव हमें प्राप्त होते हैं जो हमें जीवन के अंदर मार्गदर्शन देते हैं, आगे बढ़ने की प्रेरणा देते हैं और यहीं से हमारे जीवन के अंदर भी दिव्य एवं अलौकिक घटनाओं का जन्म होता है। यही कारण है कि संतों महापुरुषों ने कहा है कि उन्हें उस ज्ञान की अनुभूति हुई है, उन्होंने उस ज्ञान को प्राप्त किया है। कहां से प्राप्त किया, कैसे प्राप्त किया? अगर किताबों में लिखा था तो सभी को प्राप्त हो जाना था, लेकिन जैसे एक बीज बर्तन में रखा हुआ है तो वो अंकुरित नहीं होता, लेकिन जैसे ही उस बीज को भूमि का सानिध्य मिलता है वो बीज अंकुरित हो जाता है। इसी तरह से हमारे भीतर भी ऊर्जाओं का एक संसार है, नाइन एलिमेंट्स काम कर रहे हैं, नौ पदार्थ काम कर रहे हैं, अव्यवस्थित हैं, कर्मों के बंधन में बंधे हुए हैं, इसीलिए वो अंकुरित नहीं होते। लेकिन जैसे ही हम अपने इस ऊर्जा के संसार को व्यवस्थित करते हैं, परमात्मा के सानिध्य को प्राप्त करते हैं, हमारे कर्मों के आवरण उतरते हैं, उस बीज को परमात्मा की शक्ति का सानिध्य मिलता है, वो बीज भी अंकुरित हो जाता है और आपके जीवन में भी वही घटता है जो संतों महापुरुषों के जीवन में घटा है। और तब आप इस संसार को समझ पाते हैं, देख पाते हैं, उस परमात्मा के मार्ग का अनुसरण कर पाते हैं और आप भी वही कार्य करने के लिए प्रेरित होते हैं जिन कार्यों को करने के लिए आपका इस धरा पर जन्म हुआ है। इसलिए जीवन में अलौकिक घटना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन कैसे घटेगी इसको समझना बहुत मुश्किल है। जब तक हम अपने भीतर की इस ऊर्जा के संसार को व्यवस्थित नहीं करेंगे तब तक जीवन में कुछ अलौकिक नहीं घटेगा। और जैसे ही हम अपने भीतर के इस ऊर्जा के संसार को व्यवस्थित करेंगे, अलौकिक ना घटे ये संभव ही नहीं है।
तभी तो आप देखिए कि सृष्टि के आरंभ से वेदों की जो रचनाएँ हुई हैं, आज भी वो वेद हमारे सम्मुख हैं। किताब के रूप में तो है, लेकिन वेदों का ज्ञान हमारे भीतर तब आता है जब हमारा ये ऊर्जाओं का संसार व्यवस्थित होता है और वही वेदों का ज्ञान जब आपके भीतर आता है तो आपको सृष्टि की रचना समझ आती है, सृष्टि की रचना समझ आती है तो इस संसार का विकास क्रम समझ आता है, जीवन का उद्देश्य समझ आता है और संसार को किस मार्ग पर लेकर चलना है, आपको अपने उस कर्तव्य का बोध होता है। इसीलिए दर्शकों, यही कारण था कि जितने भी संत महापुरुष हुए, चाहे अब कबीर को ले ले, मीरा को ले ले, इन्होंने जब अपनी ऊर्जाओं के संसार को व्यवस्थित किया, नाइन एलिमेंट्स जब इनके बैलेंस हुए, तो इनके भीतर भी वही दिव्य अलौकिक घटनाएँ हुई। और इन्होंने कहीं बाहर से कुछ पढ़ा नहीं था, लेकिन इनके मुख से जो निकलता था वो ब्रह्मवाणी होती थी, जिस पर आज भी शोध हो रहे हैं, क्योंकि वो प्रकट होती है। वो दिव्यता आपके भीतर प्रकट होती है, उसे बाहर से कोई नहीं डाल सकता। वो आपके भीतर से प्रकट होती है और जब वो आपके भीतर प्रकट होती है तो आपके मुख से भी वही निकलेगा जो ब्रह्म वाक्य है। आपके भीतर भी वही ज्ञान प्रकट होगा जो सनातन है। आपको भी संसार की रचनाएँ, संसार का रहस्य वही समझ में आएगा जो सतयुग से हमारे ऋषि मुनि हमें समझाते आ रहे हैं। उसमें कोई लेश मात्र भी फर्क नहीं होगा। जब फर्क नहीं होगा तो मतभेद कहाँ होगा, और मतभेद नहीं होगा तो विविधताएँ कहाँ होंगी। इसीलिए दर्शक को जीवन के अंदर अलौकिक घटनाओं का जन्म तो होता है, लेकिन उसके लिए हमें अपने इन नौ पदार्थों को जिसके बारे में ऋग्वेद में वर्णन किया गया है उसे व्यवस्थित करना होगा। और जब वो व्यवस्थित होगा तो जीवन के अंदर अलौकिक घटनाएँ भी घटित होंगी और ये संसार आपको बहुत आसानी से समझ भी आएगा। उम्मीद करता हूं दर्शकों मेरा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में आपसे फिर भेंट होगी, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।